नमस्कार मैं राजेश वराब देखने चीटिवेश मद्परदेश के उमरिया जीला मुखलय निवासी खंडेल वाल परिवार में पिता की मौत के बाद भी दो सगे भाईयों ने अपनी बहन को पढ़ा लिखा कर असिस्टेंट कमिशनर बनवा दिया एवं बहन की पढ़ाई में आथिक समस्या पैदा नहों इसलिए भाई ने अपनी पढ़ाई छोड़ दी यह कहानी भाई बहन के आपसे रिष्टे में मौझूद प्यार त्याक एवं समर्पन का अनुठा उधारन सामने आया है जिल्या मुख्याले निवासी गीता खंदलवाल के पती की मौत वर्स 1994 में हो गई थी जहां उनके तीन छोटे छोटे बच्चे थे उनके दो बड़े बेटे चार साल की एवं धाई साल के थे एवं छो माह की उनकी बेटी थी जहां पीता की मौत के बाद परिवाद में आर् एक दिन उनका खौब पूरा हो गया बड़े भाई देवास ने छोटा मोटा वैपार करके अपनी बहन की पढ़ाई में मदद सुरू कर दी है और दूसरे भाई अभिशेक ने छोटी बहन के साथ इंदोर में रहकर उसकी पढ़ाई में मदद कराने लगा छोटा भाई अभ अपनी कमाई के पैसों से बहन की PSC की तैयारी करवा दिया वहां उनकी छोटी बहन दिपाली खंडिलवाल प्रथम प्रयास पर ही वर्स 2016 में असिस्टेंट कमिस्टनर सा कारिता का पध हासिल कर लिया लेकिन उनका डिप्टिक कलेक्टर बनने का ख्वाब पूरा नहीं परिच्छा दी और लगातार तीन बार की परिच्छा में उन्होंने DSP उपसंचालब पुद्योग के लिए सेलेक्ट हो गई वहीं दिप्टिक कमिस्टर सहकारिता के पत पर अपनी सेवा दे रही हैं वहीं दिपाली खंडिलवाल अपनी सफलता के पीछे अपने भाईयों क योगदान को सर्वस्रिष्ट मानती हैं जहां उनके भाई अपनी बहन की इस उपलब्दी को उनके कर्थिन परिश्रम कोहिश्रेह देते हैं पेशे उमरे से संकर सिंग चैजल की खास रिपोट जिनकी बदोलत आज में इस मुकाम तक पहुत सकी हूँ क्योंकि मेरे दोनों भाईया लोगों नहीं मुझे मेरी पढ़ाई में मुझे बहुत सपोर्ट किया मुझे उमरिया जैसी चोटी जगह से बाहर बेचकर इन दौर में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया और मेरे जो छोटे भाईया है उन्हों अपने एडुकेशन से ब्रेक लेक करके मुझे मेरी पढ़ाई में सपोर्ट किया ताकि मेरी पढ़ाई में कहीं कोई रुकावट ना आए और उसके पास कंटीनियसली मैंने जब-जब प्रिप्रेशन करी मेरे सारे अटेंट में सारे इंटर्व्यूस के समय उनका मोरल सपोर्ट मुझे मेरे दोनों भाईयों से मुझे मिलता रहा और जब लोग कहते थे कि पेसी जैसा कटीन एक्जाम है जो लोग फरस्ट अटेंप में क्लियर नहीं कर सकते वहाँ पर मेरे दोनों भाई मेरे मोरल स्ट्रेंट की तरह मेरे मिलेगा तो आज मैं जिस जगह पर हूँ उसका पूरे श्रे मैं मेरे दोनों भाईयों को देती हूँ और मैं बहुत लखी हूँ कि मुझे ऐसे दो भाई मिले हैं बहुत किसमत वाली बेहनों को ऐसे भाई हमारे उमर्या जिला में शेफ चिमनलाजी का नाम लगवंग दानते हैं एक अच्छे प्रतिष्ट और अच्छे प्रतिष्ठान के व्यापारी हैं और अच्छे व्यवार और कुसल व्यापारी हैं इनकी बेटी और किसाधी हुई इसके बाद में इनके बच्ची के दो बाला के वाली का गजन होगा ये बड़ी दुखत बात है कि इसी क ततबर छोटे-छोटे बच्चे थे और पती का देहानत हुआ इनि की चुमनलाल सेट जी के दामाद का। इसके दोरान मा लकर के कोशिश में साथ में चुमनलाल सेट का अन्य लोगों का जो भी सहयोग रहा उसके रिष्तिदारों का सहयोगियों की विशेद घुनका रही उसको सहयोग मिलता गया होसला बढ़ाते गए दोनों बच्चे पढ़ने लगे पढ़ते पढ़ते एक स्थाओं की मदद करने में जुट गया साथ में एक बाई इंदोर में ही रहकर जो अध्यन किया करते थे वह भी अपनी सिक्षा को धूरी रोब करके बहन को कोचिंग कराने लगे 2016 में भी यह सेलेक्ट हुई थी पर 2016 में सेलेक्ट हुई उसको संतुष्टी के रूप का पद दिपाली जी के जीवन में एक से एक उच्पद, एक से एक प्रतिष्टा, एक से एक सम्मान मिले और उनके सभी परिवार, सभी रिष्टेदार और उनके भाईयों की अर्मान पूरी हो और आसा है कि इसी तरह से हमारे समाज के अंदर बहनों के लिए, बेटियों के लिए हम सब सहयोग करें और उनका गौरव बढ़ाएं आज देखिए कि मिसाल बना दिया है तो भाईयों ने एक बहन को किस पत्पे की सस्थान पर पहुंचा दिया है यह उनकी बहुत बड़ी भूंका है इसके लिए आप सब उनके भाईयों को धनवाद करें और दीपाली जी के परि कारियत है और इसका बहुत बड़ा खुशी है इसकी लिए तैदल सी मेरा आशिन पर शिष्टर ने भी किया थोड़ा बहुत हम लोगों ने संगर्स नहीं किया वो जब थार्ड सेकेंड फोर्थ क्लास में थी तब भी बारा से अठारा गंटे पढ़ती थी हर क्लास में हर क् में टॉप करती थी तो वो पढ़ाई के प्रति उसका वच्पन से ही ऐसा रुजान था इसी को आप संगर्स माल लीजिए जो भी माल लीजिए और हम लोगों ने जितना हो सका दोनों भाईयों ने मम्मी ने नाना जी ने उसकी पढ़ाई को रुकने नहीं दिया उसकी सdepना पाये उसके लिए हम लोगों ने हमेंसा प्रयास किया है। है इसकी बेहन डिप्टी कमिशनर है या डिएसपी है तो बहुत अच्छा लगता है गर फील हमारे यहां कि एक बिटिया ने एक पिस्टी में बड़ा पदा हासिल किया है और उसके पीछे उसके पूरे परिवार की संगर्ज की कहानी है जहां मातव इद्वा हो गई वहां भा अबीक की बात है हम जहां इस दुनिया में देखते हैं कि लोग सेल्फ सेंटर्ड हो गए हैं वहां पर भी इस तरह से चाग और समर्पाश अपाई देंका प्यार अपने आप में एक अनुदी मिसाल है मैं सभी लोगों से इस बार की अधील करता हूं कि हम लोग भी अपने अधिकारी निकलेंगे अपने भाई बेहनों के सपोर्ट से एक बार फिर उनकी काम्यावी की मंगल कामनाओं के साथ हैं बहुत संगर्च के साथ वो मेरी स्टुडेंट दीपाली जो है आज इस मुकाम पर है जब वो तीसरी और चौथी पे थी तभी उसके सिर से पिता का सा दो भाई उसके हैं एक देवांस सदूसरा विसेक दोनों ने उनको पिता का प्यार दिया और बहुत चोटी उम्र से ही इन दोनों भाईयों ने अपनी बहन के लिए जो है पिता की भूमिका आदा की और शसक्त जो है और नेत्रित दिया और एक आशर दिया और दीपाली को जो है लड़की होने के बहुजूत भी उन्होंने इन दोर शहर में जो मद्रप्रदेश का महानगर है वहां पढ़ने के लिए भीजा और उसने भी अपने भाई के सपनों को पूरा करने के लिए सार्थक प्रयास किया देवांस तो दीपाली से बहुत बड़े हैं और में प्रतिभा है उसको पहले उसर दें क्योंकि एक आर्थिक संगर्स तो था ही पित्र विहीन परिवार था बहुत बचपन पे ही पिता का साया उठ चुका था तो उसने ये त्याक किया और अपनी बहन को ओशर दिया और इश्वर ने भी अच्छा साथ दिया उन दोनों की मेहनत को और देपाली जो है वो प्रथम प्रयास में ही मध्यप्रदेश की परिच्छा के लिए वो चैनित होई और सहाय कायुक्त हुई झो उसकी इसको चूस किया परंतु उसकी इक्षा अभी भी है और भाई की भी तमन्ना मा की भी तमन्ना इक्षा है आर्जू है कि वो जो है ढिप्टी करेंग्ट ठरु घए इंब्याम गर्टी क्या और अज बेटी निए उमद्याम डहले का नाम रोशन किया है इस गरीप पिस्तिति से užक दो संभानी कि मदद्ली होगे का और तबनी है अंतरिले का नाम रोषन किया है बाकि उसके भाई ने अपनी बहन को पढ़ाने के लिए प्राइबेट सर्विस करके और तनमन से कारी करकर अपनी बहन को अपनी सफलता के मुकाम पर ले जाने का जो एक प्रयास था उसका और उसनों उस मंजिल पर अपनी बहन को बढ़ा दिया उसकी मा के इस्तित्व पागल बंज ऐसी ही कहा जा सकता है कि जिसके पास जीने का कोई रास्ता न हो और ऐसे माईके के सहर में पड़ी हुई थी पिचारी अपने बच्चों को देख करके किस तरह से उसने संसकार दिया मैं उस मा को धन्वाद करती हूँ कि जिसके संसकार ने उसके बच्चों को इतना उचे सिखर तक पहुंचाया और मैं सम्मानी चिम्मनलाल जी को ऐसे आधरनी हमारे सम्मानी मैं उनको भी नमन करती हूँ और सुब कामनाओं के साथ ये समाज को एक संदेज दीना चाहती हूँ कि हर पुरुस को इसी तरह आंगे आकर के अपनी बेहन बेटियों की मदद करनी चाहिए जैसे सम्मानी चिम्मनलाल जी ने की